Hello friends, मैं हूं दीपक शर्मा, आप सबको अपने Electrical Duniya चैनल पे स्वागत करता हूं। Dosto aaj ke video में हम लोग Auma company का control wiring कैसे करते हैं ये देखने वाले हैं। दोस्तों ये control wiring बहुत ही इजी है, बहुत ही आसानी से आप लोग कर सकते हैं, सिर्फ उसको समझने का है। आप सिर्फ समझिएगा, कोई भी वीडियो आप देखें तो उस चीज़ को समझने की कोशिश करिए, ना कि रट्टा मारने का। मेरा मोटिव भी एक ही है कि सिर्फ आपको समझाना, रट्टा मारवाना नहीं, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में हम लोग जो देखने वाले हैं वो है अपने को पावर वायरिंग कैसे करेंगे Auma का, फिर उसके बाद से control wiring. इसमें control wiring सिर्फ डिपेंड करता है ये NO पे और NC पे, ठीक है दोस्तों। और क्योंकि जो हम लोग अभी देखने वाले हैं Auma company का जो actuator है, ये सिर्फ है आपको विदाउट स्टार्टर है, स्टार्टर वाली इसमें नहीं रहता है। इसमें स्टार्टर के लिए अलग से हमें फीडर रहती है, उससे कनेक्ट करना पड़ता है, इसके अंदर स्टार्टर नहीं रहता है actuator के अंदर, ठीक है। उसके बाद से हम लोग देखेंगे इसमें PLC wiring कैसे करते हैं, PLC का कौन सा केबल कहाँ पे लगता है वो भी देखने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप ना करिएगा, पूरा देखिएगा, ताकि आपको आसानी से ये समझ जाए और किसी भी actuator का आप कनेक्शन आराम से कंट्रोल ही कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर प्रॉब्लम control wiring में ही आती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हम लोग अब पावर वायरिंग देखने वाले हैं, ठीक है। तो पावर वायरिंग actuator का जो है वो बहुत ईजी है एकदम बिल्कुल। जैसे मान लीजिए कि ये 3 फेज का actuator है, तो उसमें भी वहाँ पे लिखा रहता है कि जैसे पावर वायरिंग पे पहले सबसे हम देख रहे हैं तो वहाँ पे लिखा रहता है कि RYB, वहाँ पे बिल्कुल आपको जब actuator का आप बॉक्स खोलेंगे जैसे कि टर्मिनल बॉक्स, तो उसमें लिखा रहेगा RYB, और साथ में क्या होगा ना, अर्थिंग का भी दिया रहेगा, तो आप अर्थिंग भी वहाँ पे दे सकते हैं। तो ये तो बहुत इजी है RYB करना, और अर्थिंग भी अर्थ आराम से आप दे दीजिए, तो ये हो गया। सबसे जो मेन इम्पोर्टेंट अपना रहता है वो control wiring होता है, ठीक, क्योंकि पावर वायरिंग में तो। और दोस्तों ये जो है अपना actuator जो अपने को फीडर में है, जैसे स्टार्टर जो है वहाँ से निकल के ये जाएगा अपने को RYB face यहाँ पे। जो मोस्टली अपने को जो कंट्रोल किया जाता है वो हमारा स्टार्टर से ही कंट्रोल किया जाता है, क्योंकि ये विदाउट स्टार्टर है, मैंने आपको पहले ही बताया था ये विदाउट स्टार्टर है। तो ये विदाउट स्टार्टर में क्या होता है कि हम सिर्फ कंट्रोल किसको करेंगे, हमारा जो स्टार्टर है उस चीज़ को, स्टार्टर को हम कंट्रोल करते हैं, ठीक है, स्टार्टर को कंट्रोल करते हैं। तो स्टार्टर को कंट्रोल करने के लिए क्या होगा, अब इसमें तो कुछ है नहीं हमारे पास, जो actuator है उसमें तो स्टार्टर है नहीं, तो हम लोग स्टार्टर से स्टार्ट करेंगे जो हमारे पास स्टार्टर उसी से स्टार्ट करेंगे, उसी से स्टॉप करेंगे, वहीं पे हम लोग कमांड देंगे। तो हम लोग actuator से क्या ले सकते हैं, सिर्फ कमांड ले सकते हैं, फीडबैक ले सकते हैं कि क्या हो रहा है वहाँ पे। तो वो सिर्फ actuator उतना ही काम करता है और उसी पे डिपेंड रहता है हमारे को control wiring, ठीक है। तो हम control wiring देखते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जो हमारा actuator, जैसे मैं पावर वायरिंग तो आपको ये बता दिया, control wiring यहाँ पे सबसे पहले है, ठीक है। Control wiring में क्या होता है ना, जो actuator का साइड रहता है हमारे, वो होता है NO और NC का पॉइंट मेन इंपॉर्टेंट। उसमें दो ही पॉइंट दिया रहता है। आप जब टर्मिनल साइड में खोलेंगे, जिधर कनेक्शन करते हैं actuator में, उस बॉक्स को जब खोलेंगे तो वहाँ पे देखेंगे ना, तो NO और NC ही पॉइंट रहता है ओमा का, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जिस मैं जिस टाइप को बता रहा हूँ वो टाइप है actuator का SA15A45, ठीक है। ये हमारा actuator का टाइप है। दूसरा भी actuator में विदाउट स्टार्टर अगर आप देखेंगे तो सेम ही रहेगा, कोई डिफरेंस आपको ज़्यादा इसमें देखने को नहीं मिलेगी, ठीक। तो NO और NC क्या होता है, ठीक है। जैसे मैं इस टाइप का actuator में जो मेन इंपोर्ट होता है वो हमारा limit switch होता है, limit switch ओपन का और limit switch क्लोज का। ये तो हमारा क्या होता है, जो लिमिट ओपन जब होगा, किस क्या लिमिट लगाते हैं वहाँ तक जाके स्टार्टर को क्लोज करा दें, और सॉरी जहाँ पे लिमिट हम लगाएंगे ओपन का वहाँ तक ओपन करेगा, और जहाँ तक क्लोज का कराएंगे वहाँ तक क्लोज कराएगा। ये limit switch रहता है। जो वो limit switch करता है क्या है, जो हमारा NO point रहता है limit switch में, जो कुछ पॉइंटेज रहती है, कौन कौन सा पॉइंट रहती है देख लेते हैं। कुछ NO pointers रहती है, कुछ NC point होती है, ठीक। ये हो गया limit switch का। वैसा ही torque Switch भी होता है, torque Switch ओपन का भी होता है, torque Switch क्लोज का भी होता है। उसमें भी क्या होता है, NO रहता है और NC रहता है, ठीक है। तो अपना NO NC का ही ख्याल है, यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था। तो क्या है NO NC क्या है, तो अब मैं बताता हूँ आपको। जो इस टाइप का actuator होता है, ठीक, जो आपको टाइप बताया, इसमें क्या होता है ना, torque Switch ओपन का और torque Switch क्लोज का, ठीक है। ये क्या होता है ना, इसमें ओपन में दो हमारा NO NC दिया था, जैसे 5 और 6 हमारा NC है, 7 और 8 हमारा NO है, ठीक है। और दोस्तों मैं बताता हूँ, अगर आप एक पिछला वीडियो में एक actuator को ऑलरेडी लिमिट कैसे लगाते हैं वो बता चुका हूँ। अगर वो आप वीडियो नहीं देखे तो आप वीडियो देख लीजिएगा, जो आपको डाउट रहेगा वो भी आपको क्लियर हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। ये हो गया, हम बता दिए आपको ओपन का, torque Switch ओपन का 5 6 NC है, 7 8 NO है, ठीक है। और क्लोज का जो है, मान लीजिए 1 2 NC है, और जो 3 4 है अपने को वो NO point हो गया, ठीक। अब ये तो टॉर्क का हो गया। अब ये मैं NO NC आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जो अपना फीडर रहता है, जो स्टार्टर रहता है, वो NO और NC पे ही कंट्रोल होता है, इसीलिए आपको NO NC पहले बता रहा हूँ, फिर आपको स्टार्टर के भी बारे में भी बताऊँगा, ठीक है। इसके बाद से आपको LSO means limit switch open, limit switch open में भी 2 NO होता है और 2 NC होता है। मैं आपको अभी क्या है कि एक एक ओपन का और एक एक क्लोज का बता रहा हूँ। तो 31 जो है और 32 ये NC point होता है, और जो 33 34 रहता है वो होता है NO point. Limit switch open का, limit switch इधर क्लोज का जो है पॉइंट, उसमें भी क्या होता है 9 और 10 NC हो जाता है, और उसके बाद से 11 और 12 ये NO point होता है, ठीक है। ये आप याद रखेंगे, यही आपको इम्पोर्टेंट है। इसके बाद से दोस्तों अब इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये NO NC बताया कि क्या होता है ना, हम लोग जब control wiring स्टार्टर के किसी भी स्टार्टर में control wiring करते हैं तो उसमें क्या होता है, अगर कोई भी देखते हैं हम लोग, अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको दिखेगा कि कोई भी स्टार्टर में एक भी वायर को, अगर ये वायर है और इसको यहाँ से ब्रेक कर देते हैं तो हमारा स्टार्टर काम नहीं करेगा, जो इम्पोर्टेंट है। तो NO और NC क्या होता है ना, ये डिपेंड करता है आपको ना कि जो आपके पास स्टार्टर है, जो डिजाइन हुआ है, वो स्टार्टर क्या कर रहा है, कैसे काम कर रहा है, किस पे डिजाइन हुआ है, NO पे डिजाइन हुआ है या NC पे डिजाइन हुआ है, उस पे ये डिपेंड करता है। तो आपको सिर्फ क्या करना है ना, अगर आपका स्टार्टर है, आपको ड्राइंग मिलेगा या आप जो डिजाइन हुआ होगा उससे आप देखेंगे कि क्या होता है कि अगर आप का मान लीजिए जो स्टार्टर है वो NC पे ही डिजाइन हुआ है, ठीक। तो अब आपको क्या करना होगा, जो कनेक्शन होगा Auma का जो actuator है उस actuator का टर्मिनल साइड में जो आपको कनेक्शन करना होगा वो कैसे करना होगा। मान लीजिए हमें टॉर्क भी लगाना है और अपने को लिमिट भी लगाना है, क्योंकि दोनों इम्पोर्टेंट है हमारा। और क्या होता है ना कि टॉर्क जब लिमिट काम नहीं करेगा तो टॉर्क काम करेगा, इसलिए दोनों को साथ में रहते हैं। तब कैसे उसको लगाते हैं, मान लीजिए ये ओपन का पहले सबसे पहले लिमिट का कनेक्शन करते हैं, तो 5 और 6 अपने याद रखिएगा जो अपने को हम लोग ले रहे हैं जो स्टार्टर है वो NC पे डिजाइन हुआ है, ठीक है। तो इसको लेने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 5 6 लिख लेते हैं, ठीक है, टॉर्क ओपन का, और लिमिट का भी एक ले लेंगे NC point, 31 और 32, 31 और 32, ठीक है। ये हमारा हो गया किसका, limit switch ओपन का हो गया। अब लेते हैं क्लोज का, ठीक है, ये याद रखिए, ये क्लोज का हो गया अपने को। क्लोज के बाद से अब क्या होता है, सॉरी ओपन का हो गया, क्लोज का देख लेते हैं। अब क्लोज का पॉइंट हम पहले निकाल लेते हैं। तो क्लोज में क्या है, टॉर्क का पहले ले लेंगे एनसी पॉइंट का, तो वो हो जाएगा अपना 1 2 2, और ओपन में भी क्लोज का हमको क्या लेना है, सिर्फ अभी लिमिट का लेना है, तो हो गया 9 10 NC का, ठीक। अब जो हमारा कनेक्शन होगा, मान लीजिए कि जो कनेक्शन करना है हमें actuator के अंदर जो वायर आएगा, फीडर आएगा अपने स्टार्टर से, उसमें तो फिर क्या करते हैं ना, एक टॉर्क का, ये तो दोनों टॉर्क है 5 6 जो यहाँ पे देखे, और ये जो है लिमिट का है, तो इसमें अपने चार ही पॉइंट निकलता है। जो स्टार्टर से पॉइंट निकलता है वो सिर्फ 4 ही रहता है, ठीक है, याद रखिएगा 4 ही पॉइंट निकलता है। ओपन का 2 निकलता है टर्मिनल्स, और क्लोज का जो निकलता है वो है 2, ठीक है। तो ये एक ओपन, एक टॉर्क का और एक ओपन का हम लोग क्या करेंगे, लूप कर देंगे, ठीक है, ये लूप हो गया। अब क्या हो गया, ओपन का जो ये अपना आएगा टर्मिनल स्टार्टर से, उसको एक अपना यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे ओपन का, और एक यहाँ पे टर्मिनल्स हो गया। दूसरा ऐसा ही क्लोज का भी ऐसे लूप कर देंगे, क्लोज का एक यहाँ पे दे देंगे और एक यहाँ पे दे देंगे। ये अपना हो गया पूरा फिक्स हो गया control wiring, बस इतना ही है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आपका पैनल एनओ पे डिजाइन है तो आप एनओ पे ऐसे लाके दे सकते हैं, ठीक। अब दूसरा पॉइंट है, अब हम लोग आते हैं पीएलसी में। पीएलसी में कैसे कंट्रोल करते हैं, और जो कमांड भी देना रहेगा तो आप कंट्रोल जो कमांड देंगे वो देख लेते हैं अभी PLC wiring में, ठीक है। तीसरा नंबर पे जो हमारा पॉइंट है वो है हमारा, ठीक है, ये है हमारा PLC wiring. PLC wiring कैसे करते हैं, वीडियो थोड़ा दोस्त लंबा होगा, पर आप लाइन पे पूरा वीडियो देखते रहिएगा, आपको पूरा डाउट क्लियर भी हो जाएगा। अब PLC wiring में क्या होता है ना दोस्तों, हमारे पास डीओ होता है और डीआई होता है। डीओ का फुल फॉर्म होता है डिजिटल आउटपुट यहाँ पे, और डीआई का फुल फॉर्म होता है डिजिटल इनपुट। इनपुट क्या है ना दोस्तों कि हम लोग फीडबैक इसी में लेते हैं, तो हमें फीडबैक अगर लेना है actuator से डायरेक्ट फीडबैक लेना है, तो अगर ये भी है आपका कि जो पीएलसी डिजाइन हुआ है ये आपको फीडबैक चाहिए एनओ से या एनसी से चाहिए, ये आपका जो पीएलसी है वहाँ पे अगर आप ड्राइंग देखेंगे तो उस पर डिजाइन रहता है, ये आपके पीएलसी जो डिजाइन किया वही बता सकता है। तो आपको एनओ है कि एनसी है। अगर मान लीजिए एनओ है तो आप क्या करेंगे, NO है तो आप क्या करेंगे कि जो ओपन या क्लोज का आपको फीडबैक चाहिए रिमोट के लिए, तो हमें क्या है कि फीडबैक खास सिर्फ चाहिए NO से, तो क्या होगा कि DI में है। तो मान लीजिए ओपन जो है ये हमारा ओपन वाला पॉइंट 33 और 34 जो है यहाँ पे पॉइंट NO का है जो ओपन का है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक पॉइंट जो लाएंगे PLC से ओपन के लिए वो यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, और एक पॉइंट जो है दो पॉइंट लाते हैं NO से और दो पॉइंट सॉरी दो ओपन के लिए लाते हैं और दो क्लोज के लिए आते हैं। तो NO पे है तो हमारा NO का उठाएंगे ये पॉइंट, और एक पॉइंट इस पे दे देंगे और एक पॉइंट इस पे दे देंगे। वैसे ही क्लोज पे जो हमारा पॉइंट है वो भी दो पॉइंट आएगा फीडबैक के लिए, तो एक पॉइंट यहाँ पे दे देंगे और एक पॉइंट हम लोग यहाँ पे दे देंगे। तो ये क्या हो जाएगा हमारा फीडबैक के लिए भी हो जाएगा, यानी कि DI के हो गया। अब डिजिटल आउटपुट का क्या होता है दोस्तों, डिजिटल आउटपुट में हमारा क्या होता है कि कमांड यहाँ से देना पड़ता है, मीन्स ओपन का कमांड दो आप या क्लोज का कमांड दो, वो यहाँ से PLC से कमांड देना पड़ता है, उसको डिजिटल आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है ना दोस्तों, जो हम लोगों को यहाँ से भी निकलता है दो ओपन के लिए और दो क्लोज के लिए निकलता है, वो निकलता है PLC से, ठीक। तो क्लोज के लिए अब ये जाके कनेक्ट कहाँ होता है, हमारा जो फीडर जो बना रहता है उसमें पॉइंट दिया रहता है कि ये हमारा ओपन कमांड के लिए है और ये हमारा क्लोज कमांड के लिए है, ठीक है। तो जो हमारा ओपन कमांड पे रहेगा वो ओपन पे दे देंगे और क्लोज कमांड पे जो रहेगा वो क्लोज कमांड पे देंगे। दोस्तों बस इतना ही था ये वायरिंग, control wiring कोई ज़्यादा नहीं है विदाउट स्टार्टर वाला का, क्योंकि इसमें क्या है कि सिर्फ NO और NC का ही खेल है। NO क्या होता है हमारा नॉर्मली ओपन होता है और NC क्या होता है नॉर्मली क्लोज रहता है, ठीक है। तो नॉर्मली क्लोज और NC, आप NO और NC समझ गए, तो बस इतना ही है। क्या होता है कि ये जब तक मोटर हमारा स्टार्ट रहेगा, मान लीजिए ये NO का पॉइंट है, यहाँ पे आपको समझाता हूँ, ये मान लीजिए क्लोज का है NC point, ये क्या होगा अगर क्लोज है तो NC बना रहेगा, अगर ये NO मान लीजिए कि NC बन रहा है कब तक, जब तक इसका लिमिट लगा हुआ है, लिमिट नहीं लगेगा तो उसके बाद से जो NO है तो NC। जो limit switch में क्या होता है दोस्तों, आप वहाँ से नहीं समझ में आता है तो आप क्या कर सकते हैं कि जो उसका लिमिट पॉइंट रहता है वहाँ से भी NO और NC find कर सकते हैं। कैसे, कैसे कि इसको क्या कर सकते हैं कि कंटिन्यूटी चेक करिए, किस पे कंटिन्यूटी आ रहा है किस पे नहीं आ रहा है, विदाउट लिमिट लगाए हुए। अगर लिमिट लगाना नहीं है उस समय विदाउट लिमिट लगाए हुए। अगर आप लिमिट लगाने का भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका दे दूंगा, मैं वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। आपको दोनों वीडियो देखेंगे तो आपको पूरी डाउट क्लियर हो जाएगी।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई होगी तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, अगर कोई डाउट है तो कमेंट करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा सबसे पहले। Thank you for watching.